लहसुन की कीमत में एक बार फिर से बढ़ोतरी शुरू हो गई है। इससे बेंगलुरु के होलसेल मार्केट में ही यह 350 से 400 रुपए किलो हो गया है, जबकि खुदरा मार्केट में आते आते इसकी कीमत 500 रुपए किलो के करीब पहुंच गई है। खास बात यह है कि पिछले एक हफ्ते के अंदर इसके रेट में करीब साठ रुपए प्रति किलो की दर से बढ़ोतरी हुई है। इस साल दूसरी बार ऐसा हुआ है जब लहसुन का होलसेल रेट चार सौ रुपये किलो के करीब पहुंचा है। इससे पहले फरवरी में बुवाई कटाई में देरी के कारण बाजारों में लहसुन 400 से 500 रुपये प्रति किलो बिक रहा था। वहीं व्यापारियों का कहना है कि इस बार भीषण गर्मी के कारण नई फसल की क्वालिटी प्रभावित हुई है। हालांकि बेंगलुरु में लहसुन की सप्लाई मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात और उत्तर प्रदेश से होती है, लेकिन अभी बारिश के चलते लहसुन आपूर्ति में गिरावट आई है। इससे कीमतें बढ़ रही हैं। वहीं दूसरी ओर जिला सिरमौर के सफ़ेद सोना कहे जाने वाले लहसुन ने इस मर्तबा दक्षिण भारत की मंडियों में पिछले कई वर्षों के रिकॉर्ड थोक भाव के तोड़ दिए हैं। सिरमौर का लहसुन दक्षिण भारत की तमिलनाडु गार्लिक मंडी वड़गापत्ती में एक ग्रेड 350 रुपये प्रति किलो थोक भाव तक पहुंचे हैं। दक्षिण भारत की आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु व केरल के अलावा दिल्ली की आजादपुर मंडी में सिरमौर का लहसुन आड़तियों के अनुसार ग्रेड के अनुसार 210 रुपये प्रति किलो से लेकर 350 रुपये प्रति किलो तक बिका है। अक्टूबर माह तक लहसुन का बाजार संचालित रहने की उम्मीद है। पहली सितंबर तक की बात करें तो सिरमौर का औषधीय गुणों से भरपूर लहसुन के थोक दाम दक्षिण भारत की मंडियों में आड़ती अनिल राणा के अनुसार 350 रुपये प्रति किलो के भाव को पार कर गए हैं। आड़तियों ने बताया कि लहसुन के थोक भाव में तेजी का सबसे बड़ा कारण चीन से आने वाला लहसुन बंद होना बताया गया है। आड़तियों के अनुसार चीन से आने वाला लहसुन विभिन्न कारणों से पिछले तीन चार वर्षों से ब्लॉक हो गया है, जिसका सीधा असर हिमाचल के लहसुन उत्पादन पर पड़ा है। वहीं यहां के लहसुन की मांग बढ़ी है। अब लहसुन के थोक भाव 320 रुपये प्रति किलो ए ग्रेड खरीद रहे हैं। मई माह में आने वाली लहसुन की फसल की अब तक 70 प्रतिशत खेप गार्लिक मंडियों में पहुंच चुकी है। Bureau report, Market Times TV.